पिछले कुछ समय से बॉलिवुड में एक ही अक्ट्रोस की चर्चा है और वो है कंगना रनौद ऐसा कोई दिन नहीं गुसरता होगा जब कंगना किसी न्यूस चैनल की हेडलाइन नहीं बनती होगी या ट्रिटर पर उनका नाम नहीं ट्रेंड कर रहा होगा लगातार बॉलिवुड में पहले वंचवाद और ड्रक्स का मुद्दा उठाते वे उन्होंने कई सितारों पर निशाना साथा है इसी बीच कंगना का एक और ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने इंडस्ट्री में हो रही कई चीजों को आतंकवाद से जोड़ा है जहाँ गाना लिखती हैं कि हमें विभिन आतंकियों से इंडस्ट्री को बचाने की सरुवत हैं भाई भतीजाबाद का अतंकवाद ड्रक्स माफिया का अतंकवादहार्मिक और शेत्रिय आतंकवादध विदेशी फिल्मों का अतंकवाद पाइडिसी आतंकवाद, मजदूरों के शोशन से जुड़ा आतंकवाद, प्रतिभा के शोशन का आतंकवाद अब बताते चलें कि कंगना की ओर से ये ट्वीट तब आया जब मुख्य मंत्री योगी आदितिनाथ ने उत्तर प्रदेश में एक बहतरीन फिल्म सिटी तयार करने की बात कही थी तब कंगना ने उन्हें टैक करते वे फिल्म इंडस्ट्री में और भी कई तरहा के बदलाव होने का जिक्र किया था इसी कड़ी में अब उन्होंने हालिया ट्वीट के जरिए इंडस्ट्री में फैली कुरीतियों को आतंकवाद का नाम देते वे इस पर अंकुछ लगाने की बात कही है देखते हैं उनके द्वारा किये गए स्ट्रीट पर आगे योगी आदितनाथ कोई कदम उठाते हैं या नहीं